Deadpool and Wolverine ने जो घमासान मचाया है कि भाई बड़े बड़े मूवीज़ जो हैं वो भी फेल हो रहे हैं। 4145 करोड़ इसने worldwide कमा लिया है सिर्फ और सिर्फ पाँच दिन में। हालांकि मैं बात करूं worldwide की तो कुछ जगह पे ये एक दो दिन पहले भी रिलीज़ हुआ था और इंडिया में जो भैया पाँच दिन का इसका कलेक्शन निकल के आ रहा है वो है 80 करोड़ रुपए। और मार्वल की मूवीज़ जो कि बीच में बहुत ज़्यादा फ्लॉप हो रहे थे, वेब सीरीज़ बहुत ज़्यादा फ्लॉप हो रहे थे, उनको एक just like a booster dose मिला है और 80 करोड़ कोई कम नहीं होता इंडियन ऑडियंस के हिसाब से, जहाँ पे कि इंडिया में जो है बहुत अच्छे अच्छे मूवीज़ भी 100, 150, 200 करोड़ कमाते हैं, पर अभी सिर्फ पाँच दिन हुआ है, पाँच दिन में इसने 80 करोड़ कमाए हैं, तो worldwide ये मे बी 200 करोड़ के भी पार जा सकता है इजीली। देखो अभी भी मुझे एक शिकायत ज़रूर है इस मूवी से, वो है इसका पोस्ट क्रेडिट सीन। वैसे तो मूवी बहुत फनी था बट फिर भी पोस्ट क्रेडिट सीन उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया मेरे ख्याल से। उसमें कोई अगर दूसरे एक्टर्स डालते, एवेंजर्स के कुछ एक्टर्स डालते या कोई बहुत ही बड़ा स्टार कास्ट एक दो डाल देते, या Deadpool का लास्ट में एवेंजर्स में कास्टिंग हो जाता, सिलेक्शन हो जाता, तो देखने में और ज़्यादा मज़ा आता। उसी के साथ धनुष का raayan मूवी, वो भी भाई इतना पीछे नहीं है, उसने 50 करोड़ कमाए हैं इंडिया में और worldwide इसका ग्रॉसिंग हो चुका है 100 करोड़ का, वो भी सिर्फ पाँच दिन में। अब raayan मूवी से मुझे इतना कुछ ज़्यादा कुछ खामियां मुझे देखने में मिला नहीं, बिकॉज धनुष जैसे एक्टर जो हैं वो बहुत ही एक नेचुरल और रॉ एक्टिंग करते हैं और पूरे मूवी में जो उनका जितना भी सीन था जो उन्होंने खेला है भाई मज़ा आ गया देख के। इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट मैं ना कर रहा था जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था, हालांकि इसने उतना ही डिलीवर किया है और ये बहुत ही अच्छा कॉम्पिटिटर था। भाई बहुत सारे बड़े बड़े मूवीज़ भी हैं वो Deadpool को देख के घबरा जाएंगे, बहुत बड़े से बड़े बॉलीवुड मूवीज़ भी Deadpool के सामने आना बिल्कुल पसंद नहीं करेंगे, बिकॉज इसका इतना ज़्यादा क्रेज़ था कि ये एक डेढ़ साल से ही लोग इसका बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। तो उसी टाइम में आ चुका है ये raayan मूवी और इसने अच्छा खासा ऑडियंस का इंटेंशन अपनी तरफ किया है। भाई बहुत ही ज़्यादा खतरनाक कलेक्शन है। देखो मैं इन दोनों ही मूवीज़ का कंपैरिजन ना कर रहा हूँ ना किसी को करने के लिए बोल रहा हूँ, पर्सनली मुझे ये दोनों ही मूवीज़ बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। आपको इन दोनों में से कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा या कौन सा आप बोलोगे कि मस्ट वॉच है, मेरे हिसाब से दोनों ही अपने जगह पे बहुत ही ज़्यादा खतरनाक थे, आपको दोनों ही ज़रूर देखना चाहिए। आपको कौन सा मूवी ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। मिलता है तब तक के लिए ओके बाय।